मैनेजर था फैक्ट्री के अंदर और अकाउंट्स मैनेजर था।
जी जी जी।
अकाउंट्स मैनेजर की जॉब मैंने छोड़ दी at the time of corona. अब अभी मैं वो परमानेंट जो जॉब थी उसको छोड़ करके जब ये बकरा पालन कर रहा हूँ तो मेरे को लगता है कि नहीं यार, मेरे को उससे ज्यादा इसमें बेटर है, टाइम पूरा मिलता है। उसके अंदर कॉर्पोरेट जॉब थी, नौ सुबह नौ बजे जाना, शाम को छह बजे वापस आने का भी कोई पता नहीं। कमाई बहुत अच्छी है सर, बढ़िया शानदार कमाई है।
बढ़िया कमाई है।
जब भी आप आ, कमाते हैं लाखों रुपए में कमा सकते हैं, लाखों रुपए महीने की इनकम आप इससे जनरेट कर सकते हैं। इसका 150 से अबव है सर,
ये लो जी 150 डेढ़ सौ किलो से ऊपर। जो भाई लोग हमारी वीडियो को शेयर करेंगे उनके लिए कोई ना कोई ऑफ़र ज़रूर दे कीमत में, है ना?
बिल्कुल जरूर देंगे सर।
वीडियो सबसे पहले देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटी का बटन ऑल पे कर दें ताकि सभी नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। धन्यवाद।
ये जो स्टोरी दिखाने वाले हैं ना, धुआंधार स्टोरी रहने वाली है। इसमें इस स्टोरी से काफ़ी आपको मतलब मोटिवेशन भी मिलेगा और तगड़े तगड़े बकरे भाई ने जो बकरी पालन किया है, जैसा कि आपने टाइटल में भी पढ़ लिया कि 170 केजी तक के बकरे इस फार्म में अवेलेबल हैं। और बता दें कि बहुत बड़ी नौकरी छोड़ दी भाई। नौकरी क्यों छोड़ी है, क्या कारण है? लाखों रुपए कमाते थे भाई साहब, लाखों बोले तो सालों का करोड़ों रुपए ही बोलेंगे, क्योंकि भाई सब बताएँगे आपको। काफी बड़ी पोस्ट पे थे, उसके बाद में अब आ गए हैं सर बकरी पालन में। कारण क्या रहा सब कुछ बताएँगे। सबसे पहले रिक्वेस्ट आपके भाई की वही है कि अपना बेशकीमती लाइक जरूर कर दें और कमेंट करके जरूर बता दें कहाँ कहाँ से भाई लोग जुड़े हुए हैं, ताकि हमें पता चल जाए कि farming baba चैनल को कहाँ कहाँ से प्यार दिया जा रहा है। और दोस्तों सर से मिलवाते हैं। सर आपका स्वागत है farming baba चैनल में। हमारे भाइयों को परिचय दे दे, क्या नाम है, कौन सी जगह पे फार्म है जी अपना?
जी सर, मेरे फार्म का नाम New Dayma Goat Farm है।
जी।
डूंगरिया खुर्द पुष्कर से सात किलोमीटर की दूरी पर अपना फार्म है और अजमेर से पंद्रह किलोमीटर की दूरी पड़ती है।
जी। जी सर। सर मैंने अपने भाइयों को बताया है ना कि सर नौकरी करते थे बहुत बड़ी और काफी मतलब पैसों का तो कोई हिसाब किताब ही नहीं है।
जी जी।
हमारे भाइयों को थोड़ा बताएं, मोटिवेशन मिलेगा उन्हें, क्या काम करते थे है ना, और क्यों मतलब बकरी पालन में आ गए, क्या कारण रहा?
जी सर, मैं मैनेजर था फैक्ट्री के अंदर और अकाउंट्स मैनेजर था।
जी जी जी।
अकाउंट्स मैनेजर की जॉब मैंने छोड़ दी at the time of corona.
Ji
Corona के टाइम पे जब जॉब की कोई सिक्योरिटी नहीं रही तो उस टाइम पे मैंने कोरोना में नौकरी छोड़ी थी। उसके बाद में कुछ फ्रेंड्स वगैरह से मिलने के बाद ये बकरी पालन पालन में घुस गए, क्योंकि गांव में रहते हैं, राजस्थान के गांव में है हमारा कड़ेल में, इधर हमारे यहाँ इलाके में बहुत सारे लोग बकरा पालन बकरी पालन करते हैं।
जी जी। जी।
तो हम, मैंने भी इस काम को चालू किया और बहुत अच्छे से सक्सेस के साथ में मैंने ये काम चालू किया।
जी।
और आज मेरे को पांच साल हो गए हैं, पांच साल होने को आए हैं।
जी सर। और सर बताएं जरा भाई कौन कौन सी नस्ल पे काम कर रहे हैं अभी इस टाइम पे, एट दी प्रेजेंट कौन सा माल आज दिखाएंगे हम?
जी जी, अपने पास में देखो सिरोही कुर्बानी के बकरे मैं आपको दिखाऊंगा। अपने पास में अभी जो है ये जो लोट है अपने पास में वैसे पांच सात लोट है।
जी। जी।
अभी जो मेरे पास में ये हाथ में जो आप लोट देख पा रहे हो, ये वाला सिरोही के कुर्बानी बकरे हैं।
जी सर।
इसमें ज़्यादातर सारे के सारे मतलब आप ये मान के चलो सारे ही या तो सिरोही मान के चलिए।
जी।
और इसके अंदर 170 70 केजी तक के बकरे हैं, आप हाइट पर्सनालिटी देखिए बकरों की।
जी बिल्कुल बिल्कुल।
ये देखिए आप, क्वालिटी देखिए सर।
तो सबसे पहले बकरे दिखाते हैं, बाकी की बात करेंगे बाद में, है ना।
जी जी।
सबसे पहले तो चेक करें भाई साहब, धुआंधार बकरा, ये देखिए कितना वजन बता रहे हो सर इसका?
इसका 150 से अबव है सर।
ये लो जी 150, 150 किलो से ऊपर। देखो भाई साहब रोब देखो आप इसका, बकरे का पूरा बड़े फ्रेम में सीना चेक करें तगड़ा। और भाई साहब पैरों की मजबूती देखिए, वाह जी वाह, कमाल का बकरा, फेस की क्वालिटी देखिए शानदार, मजा आने वाला है भाई। कमेंट लाइक जरूर करते रहें।
ये देखिए सर,
ये लो जी अगला बकरा चेक करें। जी भाई कितना क्या डिटेल है इसकी?
ये भी 150 केजी के आसपास है।
150 के केजी के आसपास देखिए भाई साहब। और कैसी क्वालिटी लग रही है सर के पास आपको कमेंट में जरूर बताते रहें। देखिए
हाइट देखिए सर, इसको जैसे यूँ करते हैं तो मेरे मुँह तक आता है।
बिल्कुल बिल्कुल, ये देखिए जी आप देख ही रहे हैं, है ना, शानदार क्वालिटी पे सर ने काम किया है। और बाकी जो बातें हैं आपको मैं भाई से बताता रहूंगा, करते रहेंगे। पहले क्वालिटी चेक कर लें आप। देखिए डबल हड्डी में एकदम तगड़े तगड़े बकरे, ये देखिए जी।
बोल लो लालचो।
जी भाई ले आते जाएं, दिखाते जाएं और तगड़े बकरे उड़ाते जाएं।
ये देखो सर,
ये देखिए ले आते जाएं। ये लो जी सर, ये देखिए क्या डिटेल शेप, वाह जी वाह।
शेप देखिए इसका।
देखिए खड़ा कितना शानदार है भाई। और इसको बोलते हैं झोली वाला, है जी, झोली वाला बकरा, खूबसूरत बकरा, तना हुआ बकरा देखिए।
हाँ झोली वाला।
और देखिए भाई साहब सीना एकदम तगड़ा सीना, छप्पन इंच का सीना है भाई, तगड़ा।
ये इधर देखिए, ये ये लाल वाला, ये देखिए।
जी भाई ये लो जी अजमेरा, ये चेक करें भाई साहब लाल। तो दोस्तों ये फार्म है, प्रॉपर लोकेशन बताना सर एक बार।
डूंगरिया खुर्द में है सर अपना फार्म।
डूंगरिया खुर्द में New Dayma Goat Farm, जो कि भाई सर कर रहे हैं पूरी टॉप की क्वालिटी पे काम। जी भाई, और ये देखिए जी एक से बढ़कर एक। जी और सर बताते जाएं जरा कितने कितने आ, मतलब अपने पास।
ये देखो सर, ये एक सौ पैंसठ किलो।
जी ये देखिए एक सौ पैंसठ किलो का बकरा, वाह जी वाह। ये देखिए जी एकदम तगड़ा बकरा। ये लो जी भाई साहब चेक करें, डबल हड्डी जो भी देखेंगे आप डबल हड्डी में मिलेगा भाई के पास।
जी।
संभालने मुश्किल है, देख रहे हो ना आप, खुले रहते हैं क्योंकि है ना पकड़ना मुश्किल हो जाता है, पर फिर भी कोशिश कर रहे हैं भाई अच्छे से दिखाने की। जी भाई ये देखिए जी आगे बकरा दिखाते हैं आपको, जिस भाई ने हैवी वेट चाहिए वो भी मिल जाएंगे, जिसने है ना कम वेट के चाहिए वो भी मिल जाएंगे, है ना।
हाँ अपने पास में हर तरीके के बकरे हैं, साठ केजी से लेकर के एक सौ सत्तर केजी तक के।
जी।
इस बाड़े के अंदर सारे के सारे बकरे जो है अस्सी केजी से ऊपर है और अस्सी केजी से लेकर के सौ केजी तक की जो रेंज है उसमें मात्र दस से पंद्रह परसेंट बकरे हैं, बाकी सारे हंड्रेड केजी प्लस के बकरे हैं इसके अंदर।
जी। जी। ये देखिए जी सभी पूरा पूरा हैवी वेट बकरा है। और आ, सर आ, जैसे अभी इन बकरों का रेट थोड़ा सा जानकारी दे दें, है ना?
हम्म।
ऐसे बकरों का रेट क्या चल रहा है, पट्टी से किलो से क्या भाव मतलब देते हो आप?
सर देखो डिपेंड करता है कि कस्टमर को किस तरीके के बकरे चाहिए। अपने पास में जो बकरे हैं वो तीन सौ पचास रुपए पर केजी से चालू होता है।
साढ़े तीन सौ रुपये स्टार्टिंग प्राइस है मतलब।
जी थ्री फिफ्टी रुपीज पर केजी से स्टार्टिंग है अपने पास में।
हाँ, और वो depends on quality।
Depends on quality. अपने पास में एक से एक बकरे हैं अपने पास में, आप मान के चलिए सत्रह अठारह हजार रुपए से बकरा चालू होता है, जो अपने पास में अस्सी हजार, नब्बे हजार, एक एक लाख रुपए तक के बकरे अपने पास में अवेलेबल है।
जी। जी सर। जी, मतलब अगर कोई किलो से लेना चाहे वो भी मिल जाएगा, नग पे लेना चाहे नग पे।
नग पे लेना चाहे नग पे भी मिल जाएगा।
जी, और अगर सर पट्टी पट्टी की बात करें, है ना, तो वो क्या हिसाब से पड़ेगी, मतलब कुछ अंदाजा बताएं।
हाँ। नॉर्मल नॉर्मली पट्टी अपन सर इक्कीस बाईस हजार, तेईस हजार, इक्कीस बाईस हजार रुपए तक पट्टी बना सक बनाने में कामयाब है।
जी।
और उससे ऊपर अब जैसी जैसा पट्टी आपको बनाना चाहते हो उस तरीके की पट्टी मिल जाएगी। एडवांस देने की कोई जरूरत नहीं है, ये सारा माल स्टॉक में खड़ा है।
जी बिल्कुल, ये देखिए। और सर जो भाई लोग हमारी वीडियो को शेयर करेंगे उनके लिए कोई ना कोई ऑफर जरूर दें कीमत में, है ना?
बिल्कुल जरूर देंगे सर।
जी, तो वो आपको मिल जाएगी, है ना? चाहे पट्टी पे सौदा करेंगे वो भी आपको डिस्काउंट दे देंगे सर, और चाहे आप किलो पे करेंगे, है ना, केजी पे करेंगे तो वो भी।
इसकी खूबसूरती देखिए सर,
ये देखिए जी, आगे बकरा दिखाते हैं आपको, ये देखिए चेक करें जी भाई, कितना केजी होगा ये?
ये सर 160 अबव है।
ये 160 के ऊपर देखिए, 160 किलो के। देखना भाई, बंद करना जरा, बाहर निकल जाएंगे बकरे। और आ, सर आ, जैसे इसके अलावा, चलो ये तो ईद का सीजन चल रहा है, स्पेशल लॉट अपने पास ईद का है, है ना?
जी।
इसके मतलब बाद में अगर ये सौदा मतलब बिक जाता है तो उसके बाद कैसे मिलेगा अपने भाइयों को?
हाँ। जी। आ, सर देखो अपने पास में वैसे तो 70 परसेंट अपन माल अपने पास में स्टॉक में होता है, तो आपको जब भी जब भी आएंगे आपको माल खड़ा मिलेगा।
जी।
पचास साठ पीसेस हमेशा खड़े मिलेंगे बच्चों के अंदर।
जी।
बाकी बड़ी बकरियां वगैरह है वो भी हम लोग रखते हैं, पंद्रह बीस बकरी पच्चीस बकरी एनी टाइम स्टॉक में रहती है अपने पास में।
ठीक है।
जो है आ, जो नए फार्मिंग के कुर्बानी के बकरे हैं, जो अपन 400 बकरों का लोड बनाएंगे वो अपन दो से तीन महीने के अंदर अपन खड़ा कर देंगे।
जी।
तो तीन महीने बाद में आपको जब भी आओगे तो आपको नए लोड जो मिलेंगे पंद्रह के जी, अठारह के जी, बीस के जी से लेकर के पचास के जी तक के बकरे उस टाइम पर भी आपको अवेलेबल मिलेंगे।
ठीक है। और सर अपने पास प्रबंध कैसे हैं? जो भाई अपने पास आएंगे छांटेंगे तो जाहिर सी बात है टाइम लगेगा उनको, रहने खाने पीने का क्या सिस्टम?
जी। जी। रहने खाने पीने का सिस्टम सर अपने फार्म पर अवेलेबल है, अपने फार्म पर रूम वगैरह है।
जी। जी।
यदि कस्टमर सेटिस्फाई हो, उसको सेफ फील होता हो तो वो अपने फार्म पर रुक सकता है, और यदि उसको फील नहीं होता है, बोले बोले नहीं मेरे को बाहर होटल में रुकना तो रुक सकता है।
जी। जी भाई।
वैसे अपने पास में सारी सुविधाएं हैं, लेटरिन बाथरूम से लेकर के एसी रूम तक सारी सुविधाएं हैं। यदि कस्टमर सेटिस्फाई है तो वो हमारे यहाँ पे रुक सकता है।
जी भाई। और सर ट्रांसपोर्ट का क्या सिस्टम है, मतलब समझा दे थोड़ा।
ट्रांसपोर्ट का ट्रांसपोर्ट का सिस्टम ऐसा है सर कि देखो बड़े बकरों में तो वैसे पिकअप चलती नहीं है, क्योंकि पाँच से सात बकरे दस बकरे ही आते हैं। हैवी वेट वाले तो आठ दस बकरे भी मुश्किल से डाले जा सकते हैं।
जी। जी।
तो ट्रांसपोर्ट का सिस्टम ऐसा है, बड़ी गाड़ी जो जाती है उसका ऑन डिपेंड करता है लोकेशन के हिसाब से।
ठीक है। जी।
जैसे दिल्ली तक की लोकेशन के 25 से तीस हजार, पच्चीस हजार रुपए आ जाते हैं अभी के टाइम में।
जी।
वैसे नॉर्मल टाइम में बीस हजार, बाईस हजार रुपए में मिल जाती है, ठीक है।
ठीक है।
और उसके अलावा छोटी महिंद्रा बोलेरो पिकअप मिलती है जो बच्चों वगैरह के लिए मिलती है, चौदह से अट्ठारह रुपए पर किलोमीटर उनका चार्जेस होता है।
जी।
चौदह रुपए किलोमीटर में वो लोग टोल टैक्स वगैरह सारी चीजें लेते हैं, अलग से खर्चा लेते हैं।
ठीक है।
अठारह में पूरा खर्चा सहित होती है।
ठीक है। तो पूरा मतलब भाई आ, सर ने बताया है ना, ट्रांसपोर्ट का बता दिया, तो आपको कहाँ पे आके कॉल कर ले हमारे भाई लोग जिन्होंने परचेजिंग करना है?
जी अपने को अजमेर आके कॉल करेंगे, हम अजमेर से उनको पिकअप भी कर सकते हैं।
जी, तो अजमेर आके कॉल कर लेना। संग, आ, सर का नंबर जरा लगातार फ्लैश हो रहा है। सर इधर आए जरा, आपसे जैसा हमने स्टार्टिंग में बताया आपने है ना इतनी बड़ी नौकरी मतलब छोड़ दी, बकरी पालन किया, तो परिवार वाले दोस्त मित्र भी कुछ बोले होंगे कि यार एकदम बकरी में आ गए है ना, मैनेजर थे, या कुछ सुनने को मिला?
जी सर देखो, शुरू शुरू में मेरे को खुद को भी लगा था, थोड़ा ओड फील भी होता था, लगता था कि बोले यार अपन क्या काम छोड़ करके अपन क्या काम करते हैं, अपना प्रोफेशनल वर्क था।
जी। जी।
तो प्रोफेशनल वर्क के बाद में जब अपन इसमें घुसे, इनकम देखी तो सारी चीजें भूल गए। जब बकरा आप बकरा पालन चालू करते हैं, जब बकरी में कमाई होती है तो कमाई के पीछे सारी चीजें चली जाती है।
जी। बिल्कुल। तो कमाई कैसी है इसमें?
कमाई बहुत अच्छी है सर, बढ़िया शानदार कमाई है।
बढ़िया कमाई है।
जब भी आप आ, कमाते हैं लाखों रुपए में कमा सकते हैं, लाखों रुपए महीने की इनकम आप इससे जनरेट कर सकते हो।
जी बिल्कुल। तो मतलब अगर कंपेयर करें आपकी नौकरी से और इससे, दोनों में अभी फर्क क्या निकाला आपने?
सर फर्क ये निकाला, नौकरी से सिर्फ ये सेटिस्फेक्शन मिल सकता है कि आपको एक परमानेंट सैलरी मिल रही है, जो मेरे को साठ हजार रुपए उस टाइम पे मिला करती थी।
जी। जी सर।
अब अभी मैं वो परमानेंट जो जॉब थी उसको छोड़ करके जब ये बकरा पालन कर रहा हूँ तो मेरे को लगता है कि नहीं यार, मेरे को उससे ज्यादा इसमें बेटर है, टाइम पूरा मिलता है। उसके अंदर कॉर्पोरेट जॉब थी, नौ सुबह नौ बजे जाना, शाम को छह बजे वापस आने का भी कोई पता नहीं रहता।
जी जी बिल्कुल, मतलब
तो अभी इसके अंदर एनी टाइम फ्री रहता हूँ, आदमी लगाया वो, वो देख लेगा, अपन कहीं जाना चाहे जा सकते हैं, जैसा चाहे वैसे लाइफ स्टाइल जी सकते हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल। तो देखिए, देखा जी आपने, बहुत शानदार सर ने बिजनेस स्टार्ट किया। ये हैवी बकरों पे स्पेशल जो ईद के लिए रखे हुए हैं।
अभी तो गवर्नमेंट ने भी बहुत सारी स्कीम सर इसके अंदर दी है, तो वो स्कीम भी कोई चाहता है तो ले सकता है।
जी। जी। बिल्कुल बिल्कुल, लोन पे सब्सिडी वगैरह सब कुछ मिलती है।
लोन पे सब्सिडी है, फिफ्टी परसेंट की सब्सिडी है नाबार्ड की तरफ से।
बिल्कुल।
पीएम केयर में भी अभी इसमें सब्सिडी वगैरह चालू हुई है, तो जो भी भाई लेना चाहता है, सब्सिडी वगैरह लेना चाहता है, वो आपके आसपास के इलाके में पता कर सकते हैं और वहाँ उसके थ्रू भी बकरे ले सकते हैं।
जी। जी। बिल्कुल जी, धन्यवाद सर। और दोस्तों चैनल का काम सिर्फ आपको जानकारी देना, आप खुद की जिम्मेदारी पे खरीदी का फैसला लें। मैं कमेंट भी ले लेता हूँ भाइयों के। टोनू भाई थैंक यू भाई, और क्रिस भाई कौन सा गांव है? गांव है जी ये डुंगरिया खुर्द अजमेर का गांव है। सर से कॉल करके बात कर सकते हैं। Sanjay ji hello sir hello, और ओसामा भाई हाय हेलो जी, और ओसामा भाई।